आठ साल में नौबत आ गई कि हिंदुस्तान को दुनिया से अब अगले साल जो है गेहूँ का आयात करना पड़ेगा। सरकार की हालत खुद इतनी पतली हो गई है, सरकार लोगों को अब जो है, जो जिसे कहते हैं ना, जो पेट में खाया है वो पेट फाड़ के निकाल लेंगे। अच्छा जादूगर कौन होता है? जो आपकी आँखों के सामने जो हो रहा है वो नज़र बाँध के वो तो छुपा दे और नई कोई चीज़ आपको दिखा दे।
हो रहा उसको ना बोले। हाँ। जी जी जी।
यही जादू की सफलता है। और modi जी इस मामले में जादूगर हैं। सरकार नहीं चाहती कि लोग शिक्षा के मुद्दे पे बात करें, सरकार नहीं चाहती कि लोग स्वास्थ्य के मुद्दे पे बात ना करें, सरकार नहीं चाहती कि लोग जो है बदहाली है, बदअमनी है। यानी आप समझिए कि एक तो खुदाई अभियान तो अब शुरू हुआ है। आप हिंदुस्तान की किसी भी सड़क में, किसी भी गली में, किसी भी मोहल्ले में चले जाओ, आपको सड़क जरूर खुदी हुई मिलेगी। लैंड रेवेन्यू तहत के तहत जो है जिन लोगों से ये पैसा वसूलना है उनकी कुड़की की जाएगी। एक नीलामी करने वाला आदमी आएगा, वो ढोल बजाएगा और कहेगा सुनो सुनो सुनो, फलाने आदमी का दिवाला निकल गया है क्योंकि इसने सरकार के इतने पैसे नहीं दिए, इसलिए हम इसकी चल अचल संपत्ति को जब्त कर रहे हैं।
जी जी जो होता है मतलब।
अडानी के पास तिरसठ लाख टन गेहूँ एक्सपोर्ट करने के लाइसेंस चौदह तारीख से पहले है, क्योंकि उसका और modi सरकार का चोली दामन का साथ है। उसको पता रहता है सरकार कब क्या करेगी।
दोस्तों आदाब अर्ज़ है, मैं अनीस अहमद खान Hind Voice से आपसे मुखातिब हूँ। मेरे साथ है Ravinder kumar जी। Ravinder kumar जी, स्वागत है आपका। महंगाई महंगाई महंगाई, लेकिन महंगाई पे कोई बोल नहीं रहा। तमाम और चीज़ें हमारे अखबारों से लेकर गोदी मीडिया छाप रहा है, बोल रहा है। तो ये महंगाई का जो है, अब गेहूं के दाम बढ़ रहे हैं, डीजल पेट्रोल के छोड़ दीजिए, तमाम चीज़ों, यानी कौन सी चीज़ ऐसी है कि जो नीचे नहीं जा रही है, तो इसके ऊपर क्यों नहीं बोल रहे हैं लोग? मतलब बस एक ज्ञानवापी मस्जिद, मंदिर, तहखाने, खुदाई, शिवलिंग, बस इसी पर चर्चा चल रही है।
खुदाई है। देखिए modi जी जादूगर हैं। अच्छा जादूगर कौन होता है? जो आपकी आँखों के सामने जो हो रहा है वो नज़र बांध के वो तो छुपा दे और नई कोई चीज़ आपको दिखा दे।
हो रहा उसको ना बोले। हाँ। जी जी जी।
यही जादू की सफलता है। और modi जी इस मामले में जादूगर हैं। आप देखिए बाबा रामदेव जो है पिचहत्तर रुपये किलो के दाम पर आटा बेच रहे हैं। आशीर्वाद आटा एक आता है बाज़ार में, वो साठ रुपये किलो बिक रहा है। हालत यह है कि हिंदुस्तान की सरकार ने खुद कहा है कि हमारे पास गेहूं नहीं है, हम एक्सपोर्ट नहीं करेंगे। और आपने भी देखा होगा कि मई में, चौदह मई को गवर्नमेंट ने गेहूं के एक्सपोर्ट पे रोक लगा दी।
रोक लगा दी।
अब इन सारी परिस्थितियों में अगर आप देखें तो एक चीज़ बिल्कुल साफ़ है। एक चीज़ साफ़ है कि सरकार नहीं चाहती कि लोग जो है महंगाई के मुद्दे पे बात करें, सरकार नहीं चाहती लोग बेरोजगारी के मुद्दे पे बात करें, सरकार नहीं चाहती कि लोग शिक्षा के मुद्दे पे बात करें, सरकार नहीं चाहती कि लोग स्वास्थ्य के मुद्दे पे बात ना करें, सरकार नहीं चाहती कि लोग जो है बदहाली है, बदअमनी है। यानी आप समझिए कि एक तो खुदाई अभियान तो अब शुरू हुआ है। आप हिंदुस्तान की किसी भी सड़क में, किसी भी गली में, किसी भी मोहल्ले में चले जाओ, आपको सड़क जरूर खुदी हुई मिलेगी। और modi जी खुद कह रहे हैं, भाषण देते हुए एक वायरल हो रहा है कि यहाँ भी खुदा है, वहाँ भी खुदा है, और जहाँ नहीं खुदा है वहाँ भी खुदेगा।
जी। देखा।
तो जिस देश का प्रधानमंत्री लोगों की सबसे बड़ी परेशानी को भी मजाक बनाकर पेश करता हो, तो देश का ये हाल होगा नहीं तो क्या होगा। अब आप देखिए कि हिंदुस्तान में अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने एक नोटिफिकेशन निकाला और वो नोटिफिकेशन निकाला कि जिन लोगों के पास राशन कार्ड हैं और बीपीएल के राशन कार्ड हैं, तो उसकी उन्होंने एक नोटिफिकेशन निकाला है कि अगर आप पे मोटरसाइकिल है, अगर आपके घर में जो है एसी है, अगर आपका सौ गज का पक्का मकान गांव में है, अगर नब्बे गज के इलाके का आपके पास एक फ्लैट है, अगर आप पे फलानी चीज़ है, ढिमकी चीज़ है, तो आप तुरंत अपना राशन कार्ड रद्द करवा लें।
जी। रद्द करवा लें।
और रद्द नहीं करवाएंगे तो सरकार ने कहा है कि जो 2020, 21, 22 और जो यूपी के चुनाव तक जो आपको राशन में गेहूं दिया गया है उसको चौबीस रुपये प्रति किलो की दर से वसूला जाएगा। और जो पाँच किलो यानी जिन लोगों को चावल दिया है वो बत्तीस रुपये प्रति किलो के हिसाब से वसूला जाएगा। और वसूला ही नहीं जाएगा, वो लैंड रेवेन्यू एक्ट के तहत वसूला जाएगा। यानी लैंड रेवेन्यू तहत के तहत जो है जिन लोगों से ये पैसा वसूलना है उनकी कुर्की की जाएगी। एक नीलामी करने वाला आदमी आएगा, वो ढोल बजाएगा और कहेगा सुनो सुनो सुनो, फलाने आदमी का दिवाला निकल गया है क्योंकि इसने सरकार के इतने पैसे नहीं दिए, इसलिए हम इसकी चल अचल संपत्ति को जब्त कर रहे हैं।
जी जी जो होता है मतलब।
तो थोड़े दिन बाद आपको पता चलेगा यूपी में जो है सोलह करोड़ लोगों को, जो yogi जी कहते थे कि हमने यूपी की अस्सी प्रतिशत आबादी को पाँच किलो गेहूँ, पाँच किलो चावल, एक किलो यानी दाल, चने की दाल और तेल और सॉल्ट, नमक दिया है, वो सब वसूला जाएगा। यानी सरकार की हालत खुद इतनी पतली हो गई है, सरकार लोगों को अब जो है, जो जिसे कहते हैं ना, जो पेट में खाया है वो पेट फाड़ के निकाल लेंगे। तो yogi जी की सरकार अब ये करने वाली है। और जिन लोगों ने yogi जी को वोट दिया, जिन्होंने ये सोचकर वोट दिया कि yogi है तो मुमकिन है, modi है तो मुमकिन है, yogi है तो राशन आ रहा है, खाए जाओ खाए जाओ, तो वो सिद्ध करेंगे कि तुम सब हराम का खा रहे थे, सरकार का नहीं खा रहे थे, अपने टैक्स से चलने वाली सरकार का नहीं खा रहे थे, तुम yogi के हराम के पैसे खा रहे थे और तुमसे वसूले जाएंगे। तो जिस सरकार का हाल ये हो कि वो पहले तो लोगों को उनको कोई रोटी दे और फिर कहे कि पेट फाड़ कर जो है रोटी निकाल लेंगे, तो ये हाल हिंदुस्तान का हो गया। लेकिन हिंदुस्तान की कोई भी जनता, कोई भी अखबार, कोई भी अदालत, कोई भी व्यक्ति ये नहीं कह रहा कि देश में महंगाई है।
जी जी बिल्कुल।
महंगाई के मुद्दे पर सब लोग जो है शांत हैं। कभी-कभी जो है रा-, राहुल गांधी जरूर बोलते रहते हैं कि भाई महंगाई है, महंगाई है, महंगाई है, बाकी सारे दल भी नहीं बोलते। तो ऐसी हालत में समझ लीजिए कि modi जी का जादू जो है सर चढ़ कर बोल रहा है। और थोड़े दिन बाद जैसे अनाज की बात मैंने की कि गेहूं जो है आज ही हमारे जो, अ, फूड सेक्रेटरी हैं हिंदुस्तान के, उन्होंने कहा है कि अगले साल भी तीन प्रतिशत अनाज कम पैदा होगा। आप एक बात समझिए कि बारह मई को modi जी ने कहा हमारे देश में ग्यारह सौ तेरह लाख टन अनाज गेहूँ पैदा हुआ है, हम पूरी दुनिया को खिला सकते हैं, डब्ल्यू एच ओ को उन्होंने कहा। चौदह तारीख को उन्होंने कहा कि हम जो है गेहूँ के एक्सपोर्ट पर रोक लगा रहे हैं, और रोक भी ऐसी लगाई है उन्होंने कि ये कहकर लगाई है कि जो सौदे, जो एलसी चौदह मई से पहले की कट गई हैं वो तो एक्सपोर्ट होगा, बाकी नहीं होगा।
रोक लगा रहे हैं।
तो इसका मतलब क्या हुआ कि अडानी के पास तिरसठ लाख टन गेहूं एक्सपोर्ट करने के लाइसेंस चौदह तारीख से पहले है, क्योंकि उसका और modi सरकार का चोली दामन का साथ है, उसको पता रहता है सरकार कब क्या करेगी। तो जब उसे कहा हाँ जी मैंने सारी एलसी प्रिक्योर कर ली है, मेरे सारे सौदे पूरे हो गए हैं, तो सरकार ने और लोगों पे रोक लगा दी कि वो गेहूं का एक्सपोर्ट नहीं कर सकते। अब ऐसी हालत में हिंदुस्तान में आज के समय में होम सेक्रेटरी और फूड सेक्रेटरी और जो, जो प्रधानमंत्री हैं उनको पता है कि देश में 1113 लाख टन गेहूं पैदा नहीं हुआ, ये सिर्फ 950 लाख टन पैदा हुआ है। और 950 लाख टन का मतलब हिंदुस्तान को अपनी ज़रूरतों के लिए खुद जो है 60 लाख टन गेहूं आयातित करना पड़ेगा। और आज जो फूड सेक्रेटरी ने कहा है कि हमारा अगले साल भी अनाज जो है उतना पैदा नहीं होगा जितना आप सोच रहे हो, वो भी 30 लाख टन और कम पैदा होगा। तो अगर इस साल 950 टन पैदा हुआ है तो आने वाले साल में वो 920 लाख टन होगा। और थोड़े दिन में हिंदुस्तान ने जो हमेशा जो है आप समझिए उन्नीस सौ सड़सठ के बाद कभी भी गेहूं का आयात नहीं किया। इंदिरा गांधी के टाइम में स्वामीनाथन जी ने जो एक ग्रीन रेवोल्यूशन हिंदुस्तान में लाया था, उसके बाद देश में गेहूं के आयात की ज़रूरत नहीं पड़ी। ये modi सरकार है जिसकी कर, करतूतों की वजह से आठ साल में नौबत आ गई कि हिंदुस्तान को दुनिया से अब अगले साल जो है गेहूं का आयात करना पड़ेगा। आज जो गेहूं है पचहत्तर रुपये साठ रुपये आटे के रूप में बिक रहा है, वो सौ रुपये तक बिकेगा। और तब भी लोग कहेंगे कि हम तो खुदाई करेंगे, खुदाई करना हमारा धर्म है, क्योंकि modi जी ने कहा है यहाँ भी खुदा है वहाँ भी खुदा है, और जहाँ नहीं खुदा वहाँ भी खुदेगा, तो पूरा हिंदुस्तान जरूर खुदेगा और खुद खुद कर जो है खुदाई के भरोसे हो जाएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अगले अंक में फिर रविंद्र जी से किसी अन्य विषय पर बातचीत होगी, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त।